तो हाय गाइस, ये एक आईसीएआई का बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट हुआ है। एक नया CA COURSE, एक रीवैम्प CA COURSE अनाउंस किया गया on the CA day, that is first of July. And इसी को लेकर, उसी को लेकर बहुत सारे क्वेश्चन है स्टूडेंट्स के दिमागों पर। सो हेंस ये वीडियो बनाया हुआ है। इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिल जाएगी फ्रॉम द स्टार्ट। अगर आप एग्जिस्टिंग स्टूडेंट हो, अगर आप न्यू स्टूडेंट हो, अगर आप सीए हो और जानना चाहते हो कि ये CA COURSE में क्या है, तो ये वीडियो देख लेना। मैंने डिवाइड किया है इसको दो तीन पार्ट्स में। फर्स्ट पार्ट देखेंगे हम about the new students, second part देखेंगे हम about transition students. Guys overall ये स्कीम बहुत ही ग्रेट न्यू कोर्स है। uh, ये कोर्स छोटा है, ये कोर्स में पेपर्स कम है, एमसीक्यू ज़्यादा है, तो हेंस सीए बनने के लिए ये कोर्स बहुत ही अच्छा है। एंड आप सीए इजीली बन जाओगे और कम टाइम में बन जाओगे इस नए कोर्स के अंदर। सो, uh, uh, बिना कोई टाइम वेस्ट किए uh, चालू करते हैं ये सेशन। एंड uh, इस सेशन में अगर आपको कोई दिक्कत हो, क्वेश्चंस हो, आपको uh, इन नंबरों पे या फिर कमेंट सेक्शन में uh, मैं हेल्प कर दूँगा अगर कोई दिक्कत या कोई डाउट हो तो। तो लेट्स स्टार्ट एंड शुरू करते हैं नया CA COURSE. इस नए CA COURSE को क्या नाम दिया है? सो, इसको बोला गया है new scheme of education and training. But of course ये एक ओल्ड स्कीम पे बेस्ड, ओल्ड कोर्स पे बेस्ड एक नया कोर्स है। इट्स बेसिकली घर को पूरा रेनोवेट कर दिया है। सो, इस कोर्स के बारे में जानने के लिए uh, देखते हैं कब से अप्लाई होता है ये। गाइस ये ऑलरेडी एप्लीकेबल है, रजिस्ट्रेशन चालू हो गई है इसके अंदर। एंड गाइस एज पहले की तरह जैसे ओल्ड वर्सेस न्यू होता था, उसमें ओल्ड भी चलता था और न्यू भी चलता था, अभी ऐसा नहीं है। ये ओल्ड को वाइप ऑफ कर देंगे एक अटेम्प्ट के बाद, पूरा ओल्ड का जो भी लेगेसी है वो निकल जाएगी, जो भी स्केलेटन्स है वो सारे निकल जाएँगे एंड फिर सिर्फ बचेगा न्यू कोर्स। इसको मैंने दो तीन पार्ट में डिवाइड किया है। फर्स्ट पार्ट देखेंगे हम नए स्टूडेंट्स के लिए, जो भी न्यू स्टूडेंट्स हैं जो कोर्स में रजिस्टर करना चाहते हैं उनके लिए डिटेल्स मिल जाएगी इस पार्ट में। एंड सेकेंड पार्ट इसी वीडियो में जो आगे का जो पार्ट है उसमें है एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स के लिए, उसको बोलते हैं ट्रांजिशन। ट्रांजिशन मतलब आप फर्स्ट ओल्ड स्कीम से न्यू स्कीम में कैसे मूव करोगे, अगर आप आर्टिकल हो, अगर आप फाइनल में हो, अगर इंटर में हो, फाउंडेशन में हो, उनके बारे में भी डिटेल्स आपको ट्रांजिशन में मिल जाएगी। सो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट वाला चीज देख लेते हैं गाइस जो नए स्टूडेंट्स के लिए है। सो, नए स्टूडेंट्स के लिए इस कोर्स में क्या है, कैसे है, फीस, टाइमलाइन सब बताई जाएगी। So let's talk about first new students. Guys new students में दो टाइप के स्टूडेंट्स होते हैं। फर्स्ट जो होते हैं वो टेंथ एंड ट्वेल्थ पास करके आके टेंथ एंड ट्वेल्थ स्टेज पे रजिस्टर कर लेते हैं। So this is foundation route बोलते हैं इसको। सो, इसके बारे में बात करेंगे गाइस। जनरली आप अगर टेंथ पास हो चुके हो, कॉलेज में आ गए हो या टी टेन प्लस टू में हो एंड टेंथ ट्वेल्थ के दौरान आपको लगता है कि आपको सीए करनी है, तो ये प्रॉपर टाइम है and this the earliest time आप रजिस्टर कर सकते हो। इधर रजिस्टर करोगे आप फर्स्ट एग्जाम के लिए जिसको बोलते हैं फाउंडेशन एग्जाम। यस गाइस, ये फाउंडेशन एग्जाम एंट्री एग्जाम होता है इनका। एंड uh, ये एग्जाम सिर्फ चार पेपर होते हैं इसमें।
कौन से चार पेपर होते हैं? एक होता है अकाउंट्स जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, एक होता है लॉ, एक होता है मैथमेटिक्स और एक होता है इकोनॉमिक्स। सो इन चारों पेपर्स के बेसिस पे आपको फाउंडेशन एग्जाम आप क्लियर कर सकते हो। इसमें एमसीक्यू क्वेश्चंस भी होते हैं, बट यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग है। गाइस, यहाँ पर एक नेगेटिव मार्किंग के चांसेस है 0.25, मतलब अगर एक आंसर रॉन्ग होता है तो पूरे आंसर के जितने मार्क्स होते हैं उसके 0.25 माइनस हो जाते हैं। इन चारों पेपर को क्लियर करने के बाद आप फाउंडेशन एग्जाम क्लियर कर लोगे। इस एग्जाम की फीस है नाइन थाउजेंड रुपीज सिर्फ एंड सिर्फ because इसमें स्टडी मटेरियल इंक्लूड होता है तो बहुत ही कम फीस में आप एक फाउंडेशन एग्जाम दे सकते हो। आ, इस एग्जाम में क्या चेंज हुआ है, अकाउंट्स में थोड़े टॉपिक्स ऐड कर दिए गए हैं because eight आगे के स्टेज पे अकाउंट्स एंड लॉ में बहुत सारे टॉपिक्स निकाल दिए, तो यहाँ पे थोड़े अकाउंट्स और लॉ में टॉपिक्स ऐड कर दिए गए हैं, बट डिफिकल्ट नहीं हुआ है। ओवरऑल गाइज ये फाउंडेशन एग्जाम जो पहले रहता था वैसा ही है। So this is the exam, ये एंट्री लेवल एग्जाम है। इसको आप कब दे सकते हो? ये फाउंडेशन एग्जाम साल में दो बार होगा, एक बार होगा जून में और एक बार होगा दिसंबर में। सो, अगर आपको जून में देना है तो कब रजिस्टर करना पड़ता है, दिसंबर में देना है कब रजिस्टर करना पड़ता है, चार महीने पहले। सो, अगर आपको जून में देना है तो मई, अप्रैल, मार्च, फेब, फेब फर्स्ट तक आपको रजिस्टर करना है, so that you can give this exam in June. Same दिसंबर में भी चार महीने पहले आपको रजिस्टर करना है। uh, सबसे अर्लीस्ट आप कब दे सकते हो, ये जून 24 में फर्स्ट एग्जाम होगा। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गाइस, जून 24 में इसका ये फर्स्ट एग्जाम जो होगा, एंड इसको आप रजिस्टर कर सकते हो। जनरली जब आप ट्वेल्थ के एग्जाम देने वाले हो उसके पहले ही आप रजिस्टर कर दो। तो अगर एग्जाम आप जो let's say आपका जो ट्वेल्थ का एग्जाम है वो दे रहे हो मार्च में, तो उसके इमीडिएटली बाद आप ये जून में एग्जाम दे सकते हो। सो मार्च में मैंने ट्वेल्थ का एग्जाम दिया, एक दो महीने और पढ़ाई की और जून का एग्जाम ये दे दिया। सो आपको चार महीने पहले मतलब ट्वेल्थ के एग्जाम के थोड़ा पहले इसके लिए रजिस्टर करना पड़ेगा। ये फेयरली ईजी पेपर होता है एंड uh, इतना डिफिकल्टी लेवल हाई नहीं होती है। ये फर्स्ट एंट्री लेवल है। Now let's talk about second. अगर किसी को ज्वाइन करना है बट उसने टेंथ और ट्वेल्थ में मन नहीं बनाया था कि सीए करना है, या फिर उसको ग्रेजुएशन के बाद या ड्यूरिंग ग्रेजुएशन लगा कि मुझे सीए करनी है, तो उसको बोलते हैं डायरेक्ट एंट्री रूट। ये डायरेक्ट एंट्री क्या होता है guys? Direct entry is basically उन लोगों के लिए होता है जिन्होंने थोड़ा लेट रियलाइज किया है, लेट डिसाइड किया है कि हमें सीए करना है। सो ये डायरेक्ट एंट्री में एक एग्जाम नहीं देना पड़ता है, वो है फाउंडेशन। सो आपको फाउंडेशन एग्जाम नहीं देना पड़ता है because आप ग्रेजुएशन एग्जाम दे रहे हो। सो नो फाउंडेशन एग्जाम इसमें। आप एक ग्रेजुएट या ग्रेजुएशन कर रहे हो या कर चुके हो या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो या कर चुके हो, तो इस दौरान आप इस कोर्स में रजिस्टर कर सकते हो।
बट इस डायरेक्ट एंट्री रूट में आपको फाउंडेशन एग्जाम तो नहीं देना पड़ता है, तो फर्स्ट एग्जाम जो देना पड़ेगा वो इंटर देना पड़ेगा। बट यहाँ पर मैं बता दूँ आपको क्या करना पड़ेगा इंटर एग्जाम देने से पहले। आपको ग्रेजुएशन एग्जाम्पल, आप मार्च में ग्रेजुएशन कर रहे हो तो आपको प्रोविजनली रजिस्टर करना पड़ता है। प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन मतलब आपका अगर रिजल्ट नहीं भी आई है ग्रेजुएशन की तभी भी आ, वो लोग आपको रजिस्ट्रेशन दे देंगे। सो आप प्रोविजनली रजिस्टर भी कर सकते हो, बट आपको मिनिमम ग्रेजुएशन में पचास परसेंट, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, अगर कॉमर्स से कर रहे हो तो पचास परसेंट एंड अगर दूसरे स्ट्रीम से कर रहे हो तो फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स आपको लाने होते हैं ग्रेजुएशन लेवल पे, तो वो आप प्रोविजनली रजिस्टर कर देते हो। तो एग्जाम्पल मैंने मार्च में मेरा टी वाई बी कॉम का एग्जाम दिया या T Y B B A का एग्जाम दिया, तो उसके पहले ही मैं रजिस्टर कर दूँ तो मैं ये डायरेक्ट एंट्री में स्टूडेंट बन जाता हूँ। Now direct entry या फाउंडेशन दोनों में आप कर सकते हो। डायरेक्ट एंट्री में फाउंडेशन देने की जरूरत नहीं पड़ेगी और फाउंडेशन में आपको आपको फाउंडेशन एग्जाम देना पड़ेगा। बट अभी दोनों ही जन नेक्स्ट लेवल पे आ जाते हैं। तो यहाँ पर लेते हैं इसका नेक्स्ट लेवल। सो यहाँ पर आ गए हैं हम उसके नेक्स्ट लेवल पे। तो अगर आप फाउंडेशन रूट से आए हो या फिर आप डायरेक्ट एंट्री रूट से आए हो, कोई भी रूट से अगर आप आए हो, अब आप आ जाते हो नेक्स्ट लेवल पे जिसको बोलते हैं इंटरमीडिएट एग्जाम, उसको बोलते हैं इंटर एग्जाम। पॉपुलरली इसको बोला जाता है इंटर एग्जाम और ये सेकेंड एग्जाम होता है फाउंडेशन वालों के लिए और डायरेक्ट एंट्री स्टूडेंट्स के लिए फर्स्ट एग्जाम होता है, ये बोलते हैं इंटरमीडिएट एग्जाम। गाइस यहाँ पर छह पेपर होते हैं क्लियर करने के लिए। इन पेपरों को दो ग्रुप्स में डिवाइड किया जाता है। एक को बोलते हैं ग्रुप वन जिसमें तीन पेपर होते हैं एंड दूसरे को बोलते हैं ग्रुप टू जिसमें और फिर भी तीन पेपर होते हैं। यहाँ पे दोनों में तीन तीन पेपर होते हैं। गाइस ये क्यों अच्छा हो गया है अभी नया इंटर एग्जाम? Because मैं यहाँ पे दे देता हूँ कि ओल्ड कोर्स में यहाँ पे आठ पेपर होते थे और अभी आठ पेपर को निकाल के सिर्फ छह पेपर कर दिए, तो पेपर की नंबर ऑफ पेपर्स कम कर दिए, बहुत बड़ा बेनिफिट है लोगों के लिए। तो ये ग्रुप वन में कौन से कौन से पेपर होते थे? ग्रुप वन में पेपर होते हैं, अब जो होने वाले हैं वो है अकाउंट्स, जिसको बोलते हैं एडवांस्ड अकाउंट्स, फिर लॉ होगा और फिर मेरा जो बेबी है टैक्स होगा। मैं डायरेक्ट टैक्स और जीएसटी पढ़ाता हूँ इंटर और फाइनल लेवल पे। तो ये तीन पेपर हो जाएंगे ग्रुप वन में। और ग्रुप टू में होने वाले हैं एक पेपर जिसका उसका नाम है कॉस्टिंग, फिर ऑडिट और फिर एक पेपर है जिसको कंबाइन किया गया है एफएम और एसएम, फाइनेंशियल मैनेजमेंट और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट। तो ये छह पेपर है। तो इसमें मुझे कितने मार्क्स लाने होते हैं गाइस? फोर्टी मार्क्स, फोर्टी परसेंट, मतलब हंड्रेड में से आपको फोर्टी लाने पड़ेंगे इंडिविजुअल में। बट फिर भी जैसे मैं फोर्टी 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 तीनों में ले आया ग्रुप वन में, वन ट्वेंटी में क्लियर नहीं होऊंगा because मुझे एग्रीगेट में फिफ्टी मार्क्स लाने हैं। इसका मतलब है तीनों में फोर्टी लाया तो क्लियर नहीं होगा, एक में फोर्टी लाया, एक में सिक्सटी लेके आया तो कवर अप हो जाता है। तो फोर्टी परसेंट या फिफ्टी परसेंट इन एग्रीगेट आपको ये दोनों बेंचमार्क क्लियर करने होते हैं ये इंटरमीडिएट एग्जाम में। एक और बहुत अच्छी बात जो नहीं कह रही है, यहाँ पर एमसीक्यूज होने वाले हैं। पहले भी होते थे बट अभी एमसीक्यूज सारे पेपर्स में होंगे। पहले सारे पेपर्स में नहीं होते थे, अभी सारे पेपर्स में एमसीक्यू होंगे एंड थर्टी परसेंट मार्क्स MCQ के लिए होगा। That is another good thing. मैं जो गुड थिंग है उसको हाईलाइट कर देता हूँ।
ये गुड थिंग है, छः पेपर, ये गुड थिंग है एमसीक्यू सारे पेपरों में। और एक और बहुत ही अच्छी चीज़ है गाइज, नो नेगेटिव मार्किंग। अगर आपने कोई गेस वर्क में आंसर दिया है, बहुत लोग वो करते हैं, तो अगर आप गेस वर्क कर रहे हैं तो don't worry, कर दीजिए, because कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है यहाँ पर। So there is no negative marking, no negative paper लिख दिया, बट आपको समझ जाएगा कि नो नेगेटिव मार्किंग। नाउ इसमें एक और बदलाव आया है, वो क्या आया है? वो बदलाव आया है कि इंटर एग्जाम आपको क्लियर करना बहुत ज़रूरी है आपकी आर्टिकलशिप या प्रैक्टिकल ट्रेनिंग चालू करने के लिए। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले आप रजिस्टर करके डायरेक्ट एंट्री वाले आर्टिकलशिप चालू कर लेते थे या एक ग्रुप क्लियर करके। अभी ऐसा कुछ नहीं है। अभी फाउंडेशन इंटर या डायरेक्ट एंट्री इंटर दोनों करने के बाद ही आप प्रैक्टिकल ट्रेनिंग कर सकते हैं। इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा इन दोनों ग्रुप्स को साथ में देना। ऑफकोर्स आप अलग-अलग भी दे सकते हैं, उन्होंने अपॉर्चुनिटी दी है, बट इनको साथ में देना बहुत फायदेमंद होगा ताकि आप डायरेक्टली प्रैक्टिकल ट्रेनिंग कर सकते हैं। एंड इसकी फीस रखी गई है अठारह हज़ार रुपये, विच, uh, मेरे, मेरे ख्याल में बहुत ही रीजनेबल फीस है, because एक सीए बहुत अच्छी बड़ी डिग्री होती है, उसको, uh, इसका मिडिल जो इंटरमीडिएट एग्जाम है उसकी फीस है सिर्फ एटीन थाउजेंड रुपीज़। इसमें आपको बुक्स भी इंक्लूड हो जाती है, वो लोग आपको बुक्स भी प्रोवाइड करते हैं इसके केस में। अब अगर आपने डायरेक्ट एंट्री या फाउंडेशन रूट से आए थे और इंटर एग्जाम आप क्लियर कर चुके हो, छह पेपर क्लियर कर चुके हो, गाइस अगर आप ट्रांजिशन स्टूडेंट हो तो don't worry, इसके ये, ये थोड़ा डिस्कशन के बाद इसी वीडियो में आगे ट्रांजिशन के बारे में बात किया है, की गई है। अब बात करते हैं आर्टिकलशिप की। गाइस आर्टिकलशिप ये वो फेज होता है जहाँ पे आप एक सीए के अंडर काम करते हो, इसको बोलते हैं आर्टिकलशिप। यहाँ पर बोला गया है इसको प्रैक्टिकल ट्रेनिंग। ये प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के बारे में बात करते हैं। ये प्रैक्टिकल ट्रेनिंग आप तभी कर सकते हो जब फाउंडेशन इंटर दोनों क्लियर हो जाएगा या डायरेक्ट एंट्री इंटर दोनों क्लियर हो सकता है, तभी आप कर सकते हो। इसको कर दिया गया है टू इयर्स का, एंड ये बहुत अच्छी चीज़ है because earlier case में ये होता था तीन साल का, तो उसको रिड्यूस करके दो साल कर दिया। ये बहुत अच्छी चीज़ है। सो, आपको इंटर एग्जाम के बाद जैसे ही रिजल्ट आता है आप आर्टिकलशिप के लिए अप्लाई करोगे एंड टू इयर्स के अंदर अंदर आपको ये आर्टिकलशिप खत्म करनी होती है। इसमें ट्वेल्व लीव्स पर ईयर आप ले सकते हो। So basically twenty four leaves over two years आपको मिलती है। सो uh, लीव्स कम कर दी गई है because इसमें uh, इतना गैप नहीं होता है अभी। So two years twenty four leaves मिलती है आपको। और uh, ये आपको करना होता है एक सीए के अंडर, या फिर अगर आप इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग करना चाहते हो तो इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग का भी ऑप्शन है। इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग क्या होता है ये बता देता हूँ। सो इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग आप एक नॉन सीए, एक सीए के अंदर एक कंपनी में काम कर सकते हो। ये nine months to twelve months की इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग होती है, ऑप्शनल है, ये कंपलसरी नहीं है। अगर आपको करना है तो आपके सेकेंड ईयर ऑफ आर्टिकलशिप में आप ये कर सकते हो। सो ओवरऑल मैं हाईलाइट कर देता हूँ इंपॉर्टेंट बात को कि यहाँ पर दो साल के अंदर खत्म हो जाती है ये चीज़। So that's a very good thing. और uh, एक स्मॉल चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है बट स्टाइपेंड बढ़ा दी गई है। पहले स्टाइपेंड बहुत कम होती थी, अभी वो स्टाइपेंड बढ़ा दी गई है। आईसीएआई ने नोटिफाई कर दिया है कि ये मिनिमम स्टाइपेंड इतनी होनी चाहिए and that is almost hundred percent increase हो गई है पुराने स्टाइपेंड से। सो, ये है प्रैक्टिकल ट्रेनिंग की बात। And let's go to the last bit. Last वाले में सिर्फ एक छोटा सा डिस्कशन करना है अबाउट फाइनल एग्जाम।
तो अब आ जाते हैं उस लेवल पे जब आपने प्रैक्टिकल ट्रेनिंग खत्म कर दी गई है, उसके बाद आता है final exam. So practical training खत्म करने के बाद एक एग्जाम है जो है फाइनल एग्जाम। थोड़े बहुत बातें करते हैं फाइनल एग्जाम के बारे में, क्या हो गया है, क्या बेटर है इस न्यू कोर्स में। फाइनल एग्जाम में भी अभी सिर्फ छः पेपर होंगे, आठ पेपर थे पहले। सो ये ओल्ड कोर्स में आठ पेपर थे, उसको हटा के इन्होंने छः पेपर कर दिए। तो दो पेपर का क्या हुआ वो बात करेंगे हम। इसमें भी दो ग्रुप्स है, ग्रुप वन एंड ग्रुप टू। मैं फटाफट बता देता हूँ आपको क्या है ग्रुप वन में। ग्रुप वन में तीन सब्जेक्ट्स हैं, मैं इनको ट्रिपल ए सब्जेक्ट्स बोलता हूँ because इनका है अकाउंट्स, फिर ऑडिट एंड फिर advanced strategic sorry advance financial management. So ये ट्रिपल ए ग्रुप है। एंड सेकेंड वाला तो जो मैं पढ़ाता हूँ direct taxes plus indirect taxes plus एक केस बेस्ड पेपर है। ये केस बेस्ड पेपर क्या है मैं आपको बता देता हूँ। सो छह पेपर है, same criteria, forty marks, forty marks in each subject, fifty marks aggregate आपको लाने होते हैं। एंड ये केस बेस्ड पेपर, ये ओपन बुक पेपर है, इसमें आपको कुछ नया नहीं पढ़ना है। जो ये पांच सब्जेक्ट्स आपने पढ़ चुके हो आप, उसी के बाद उसी के बेस्ड आप केस स्टडीज आएंगे, उनको आपको आंसर करना है। सो ये ओपन बुक जैसा एक पेपर है। सो मेरे ख्याल में ये फाइव पेपर्स ही हैं अभी, एट पेपर से रिड्यूस होके, ऑल्दो ऑन पेपर सिक्स बोलते हैं, बट ये फाइव ही रह गए हैं because एक तो सिर्फ केस बेस्ड है। Now again, uh, इसकी फीस है twenty two thousand rupees, which is very low, which comes with the study material. And again आप ग्रुप वाइज दे सकते हैं, but better will be to give both the groups together, because जो सेकंड ग्रुप में पेपर है केस बेस्ड, वो based on the first group भी है, and hence for a CA final student it will be best अगर वो दोनों ग्रुप साथ में दे तो ये बेस्ट हो जाएगा सबके लिए। ऑलराइट, इसके बाद जो दो पेपर निकाले गए हैं उसको डाला है सेल्फ लर्निंग मॉड्यूल्स में। ये सेल्फ लर्निंग मॉड्यूल्स क्या होते हैं वो डिस्कस करेंगे, बट ओवरऑल गाइस आप रजिस्टर करोगे सीए फाइनल एग्जाम के लिए। बट एक छोटी सी चीज़ है कि प्रैक्टिकल ट्रेनिंग जो दो साल की होती है उसके बाद एक सिक्स मंथ का गैप लेना बहुत ज़रूरी है और कंपलसरी है, सिक्स मंथ गैप। सो अगर आपकी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग खत्म हुई है जैन में तो सिक्स मंथ का गैप होना चाहिए before you give the next exam. Six month के गैप में आपको स्टडी uh, करना है फाइनल एग्जाम के लिए, आपको सेल्फ लर्निंग मॉड्यूल्स क्लियर करने हैं और आपको एक IT या soft skill training course complete करना है। सो ये तो बहुत सिंपल है, ये भी बहुत सिंपल है। I tell you about S L M, self learning module. आपको ये स्टडी पीरियड सिक्स मंथ का मिल जाता है। So guys this is a very good thing because पहले आपको बार्गेन करना पड़ता था लीव्स के लिए, बट अभी नहीं करना पड़ेगा। सो ये दो बहुत ही अच्छे और बहुत ही नई चीज़ है जो इंपॉर्टेंट है। Let's now discuss about S L M, that is self learning module. Self learning module क्या आता है? आईसीएआई को लगा कि थोड़े सब्जेक्ट जो हैं जिनका हमको फॉर्मल एग्जाम नहीं लेना है, उसके लिए आपको सिर्फ रीडिंग मटेरियल दिया जाएगा ऑनलाइन एंड उसको आपको घर पे ही बैठे एग्जाम क्लियर करना है, उसको बोलते हैं सेल्फ लर्निंग मॉड्यूल। ये एग्जाम में कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ये एग्जाम में कोई फीस नहीं है, ये एग्जाम आप कितने भी टाइम दे सकते हो। एंड इसमें चार सब्जेक्ट है बेसिकली। एक है लॉ, एक है कॉस्टिंग, एक है इलेक्टिव और एक है अदर्स। लॉ जो था वो पहले प्रॉपर पेपर था, अभी सेल्फ लर्निंग मॉड्यूल है, कॉस्टिंग भी। इलेक्टिव में इंटरनेशनल टैक्स, इकोनॉमिक्स ऐसे ले सकते हो और अदर्स में entrepreneurship, digital you know knowledge, वो सब आप पेपर दे सकते हो। बहुत ही सिंपल पेपर है गाइस, ये बहुत ही अच्छी चीज़ है for C A students because इसमें there is no negative marking. इसमें आप घर बैठे एग्जाम दे सकते हो, इसमें आप कितनी भी बार एग्जाम दे सकते हो, बट इसका ओनली एक कंडीशन है, ये आपको before giving the final exam clear करना है। So before the final exam आपको ये चारों क्लियर करने हैं। आप कितने बार भी कर सकते हो, आर्टिकलशिप में फ्री संडे मिला तो उसमें भी कर सकते हो आप, so no problem at all. सिर्फ एक एक्सेप्शन है, द फर्स्ट जो पेपर होगा मई 24 में अंडर द न्यू सिलेबस, उनके लिए एस एल एम आप आफ्टर द एग्जाम भी कर सकते हो, तो उनके लिए एक एक्सेप्शन दिया है, बट वो एक्सेप्शन है गाइस, रूल नहीं है। सो सबको आपको बिफोर ही करना है ये S L M self learning module. और कोई डाउट है तो मुझे पूछ सकते हो about self learning module. But now हम चले जाते हैं अपने next very very important discussion पे, वो है ट्रांजिशन। गाइस ट्रांजिशन मतलब आपने ऑलरेडी आप इस कोर्स में आ चुके हो, तो अभी आप इसको कैसे आगे करोगे वो डिस्कस करना है इस next part of the video में, जिसको हम बोल रहे हैं ट्रांजिशन। सो ट्रांजिशन कैसा होता है, फर्स्ट देखते हैं ट्रांजिशन फाउंडेशन स्टूडेंट का। सर अगर आप एक फाउंडेशन स्टूडेंट हो और आपने जून एग्जाम अभी दिया है या दिसंबर के लिए रजिस्टर किया है, सो प्लीज नोट आपको फाउंडेशन तो ओल्ड में ही देना पड़ेगा, जो भी फोर सब्जेक्ट्स है वो ओल्ड कोर्स में देने पड़ेंगे, बट then all new हो जाते हो। So after giving foundation under old scheme you will go all new for inter, मतलब सिक्स पेपर्स होंगे, फॉर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग मतलब two years, and for final exams मतलब सिक्स पेपर्स, तो आप पूरे नए में आप कन्वर्ट हो जाओगे। This is basically for those people who are giving the foundation in the old scheme. अगर आप फाउंडेशन ऑलरेडी कर चुके हो क्लियर एंड अभी आप उस स्टेज पे हो जब आप इंटर एग्जाम दे रहे हो एंड इंटर एग्जाम आप इधर दे चुके हो इस मई में या फिर इस नवंबर में देने वाले हो, बेसिकली आप ओल्ड कोर्स में देने वाले हो, तो क्या हो सकता है गाइस, इसमें थोड़े बहुत सिनेरियोज है। फर्स्ट लेट्स एक सिनेरियो ले लेते हैं कि आप बोथ ग्रुप पास हो चुके हो, both groups have been cleared. अगर आपका वैसा सिचुएशन है तो कॉन्ग्रेचुलेशन, वेरी गुड, आप प्रैक्टिकल ट्रेनिंग में अभी रजिस्टर कर पाओगे टू इयर्स के लिए एंड फाइनल सिक्स पेपर्स का ही होगा, so which is very good अगर आप बोथ ग्रुप क्लियर कर चुके हो तो। गाइस अगर आप एक ग्रुप कर, कर चुके हो clear, that is group one clear अगर हो आप, या फिर मई में या नवंबर में ग्रुप वन क्लियर हो गए हो, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग सिचुएशन हो जाती है। आपको ग्रुप टू देना पड़ेगा न्यू स्कीम में, बट आपको देने पड़ेंगे only two papers, that is accounting, sorry आपको दो ही पेपर देने पड़ेंगे, that is audit and F M S M. So आपको ग्रुप टू में uh, जो कॉस्टिंग पेपर है वो नहीं देना पड़ेगा। So no costing paper, because आपने ग्रुप वन में ऑलरेडी कॉस्टिंग एग्जाम दे चुके हो, आप क्लियर कर चुके हो। अगर ग्रुप वन क्लियर भी नहीं किया है बट अगर कॉस्टिंग पेपर में एग्जाम्पशन है तो वो भी एग्जाम्पशन आप कैरी कर पाओगे। So I am repeating this because बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये कि अगर आप ग्रुप वन कर चुके हो clear and group two new में दे रहे हो तो ग्रुप टू में आपको कॉस्टिंग नहीं देना है। गाइस प्लीज नोट, आपको नहीं देना है कॉस्टिंग पेपर। एंड अगर आप कॉस्टिंग में एग्जाम्पशन, एग्जाम्पशन मतलब सिक्सटी मार्क्स के ऊपर, तो वो भी एग्जाम्पशन आपको नेक्स्ट वाले में क्लियर कंटिन्यू कर सकते हो। ऑफकोर्स एग्जाम्पशन तभी आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो तब आप ग्रुप क्लियर कर चुके हो। Now so this is group one clear. C is group two clear. अगर आप ग्रुप टू क्लियर कर चुके हो पुराने सिलेबस में, जिसमें ग्रुप टू में चार सब्जेक्ट होते थे एंड वो क्लियर कर चुके हो, तो अभी आपको सिर्फ ग्रुप वन देना है, बट आपको ग्रुप वन के तीनों पेपर देने हैं। That means आपको अकाउंट्स भी देना है, एडवांस अकाउंट्स, आपको लॉ भी देना है, आपको टैक्स भी देना है, तीनों ग्रुप और न्यू में देना पड़ेगा आपको। फिर उसके बाद आप इन प्रैक्टिकल ट्रेनिंग करोगे दो साल की एंड फाइनल करोगे आप सिक्स पेपर्स का, बाकी आप सेम हो जाते हो। एंड अगर आप दोनों क्लियर ग्रुप में पास नहीं होते हो, सो बोथ ग्रुप्स फेल्ड, अगर आप अनफॉर्चुनेटली बोथ ग्रुप में फेल हो जाते हो then completely new, so inter आपको नए में देना पड़ेगा which is six papers. Practical training फिर उसके बाद होगी आपकी टू इयर्स की, एंड फिर फाइनल होगा आपका सिक्स पेपर्स का, सो आप कंप्लीटली नए में चले जाते हो। गाइस मेरा एक सजेशन है, अगर आप ओल्ड स्कीम में हो इंटर में तो don't wait कि मैं नवंबर मई में नए स्कीम में स्विच हो जाता हूँ, मत। आप छः महीना प्रैक्टिकल ट्रेनिंग बचाने के लिए आप you know it's not right. So आप ओल्ड स्कीम में नवंबर एग्जाम पे फोकस करो, वो फिनिश कर दो and then go into the new scheme, that's my suggestion. So ये दो तीन चीज़ है ट्रांजिशन में, वो थोड़ी ट्रिकी है, ध्यान रख लेना। So this is where you have cleared. कोई क्वेश्चन हो तो पूछ लेना। नेक्स्ट फोर्थ सिचुएशन, और एक्चुअली ये है सेकंड, तो ये थर्ड सिचुएशन। थर्ड सिचुएशन कि आप अगर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग कर चुके हो या कर रहे हो, basically you are doing articleship. अगर आप आर्टिकलशिप चालू कर सकते हो, कर चुके हो आप आर्टिकलशिप स्टार्टेड, then unfortunately आपको थ्री इयर्स की आर्टिकलशिप करनी ही पड़ेगी एंड then आपको फाइनल ईयर देना पड़ेगा which is six paper. So yes, इसमें थोड़ा आपको टाइम लग जाएगा, बट ऑलरेडी आप आर्टिकलशिप में रजिस्टर्ड हो तो फटाफट हो जाएगा वो, बट ऑलरेडी आर्टिकलशिप रजिस्टर कर चुके हो तो तीन साल का ही होगा। Guys please note, first of July के बाद कोई भी आर्टिकलशिप नहीं रजिस्टर होती है तो दो साल के लिए ही होगी। एंड लास्ट, अगर आप फाइनल एग्जाम में हो तो भी वैसा ही सिचुएशन होगा। आप फाइनल एग्जाम में हो तो आप आर्टिकलशिप कर चुके हो, इंटर कर चुके हो, उसके बारे में बात नहीं करेंगे। सो आपको फाइनल एग्जाम में देने पड़ेंगे six papers. Of course final exam अगर आप ओल्ड में दे रहे हो नवंबर में, which is the last attempt for old, then आपको सिक्स पेपर्स न्यू में देने पड़ेंगे अगर आप क्लियर नहीं हुए। ग्रुप वन क्लियर हो गए तो सेम।
मैं इसको एक बार वापस लिख लेता हूँ। अगर आप फाइनल में ओल्ड में दे रहे हो तो अगर आप ग्रुप वन में क्लियर हो चुके हो, अगर आप बोथ ग्रुप क्लियर कर चुके हो तो कॉन्ग्रेचुलेशन, फिर तो कोई बात ही नहीं है। अगर आप ग्रुप वन क्लियर कर चुके हो तो ग्रुप टू आपको देना पड़ेगा, एंड ग्रुप टू क्लियर कर चुके हो तो ग्रुप वन देना पड़ेगा आपको। सो, उस तरीके से आपको एग्जाम देने पड़ेंगे और आपको सेल्फ लर्निंग मॉड्यूल देना पड़ेगा, बट आपके लिए ऑप्शन है सेल्फ लर्निंग मॉड्यूल एग्जाम के बाद भी दे सकते हो। सो, ये है guys transition mode. Overall transition में आपको बहुत टाइम आपके फ्रेंड्स सजेस्ट करेंगे कि ये ओल्ड कोर्स को स्क्रैप कर दो, क्विट कर दो और न्यू में चले जाओ। मत करना गाइस, बिकॉज अगर आप फाउंडेशन में हो तो वैसे भी inter practical training final new में होगी, और वैसे अगर आप न्यू में ओल्ड में ऑलरेडी हो इंटर में, तो गाइस आप अगर न्यू में जाओगे बिकॉज आर्टिकलशिप दो साल की है, बट आप सिक्स मंथ्स एग्जाम के लिए वेस्ट कर लोगे। तो hence it's better to switch to continue the old scheme and switch to the new scheme and practical training. एक रेयर सिनेरियो ये भी हो सकता है कि आप एक एक ग्रुप देने वाले थे, नवंबर में ग्रुप देने वाले थे, मई में ग्रुप देने वाले थे, तो भी आप वो कर सकते हो, आपको वो कॉस्टिंग का एग्जाम्पशन मिल जाएगा। ग्रुप वन अभी देना, कॉस्टिंग में ज़्यादा मेहनत करना, वो अगर निकल गया तो ग्रुप टू में वो कॉस्टिंग देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ दो पेपर दोगे एंड ग्रुप टू भी क्लियर हो जाएगा। So I hope everything has been understood through this video. मैंने इस वीडियो को शॉर्ट रखा है, कंसाइज रखा है, आपको समझ आए वैसा रखा है। अगर कोई डाउट्स हो you can always reach out to me. All the best for this new CA course.